पर होगा अब आपके सारे फिसिक्स के देशिन माच्जाब्स का सफाया बस अपने फोन से कुशन की फोल्टों कीचो और अपको और तुरंच वीडियो सिलुशन पाउ डाउलोड कीजिए डाउटन आप अभी या फिर वाच्छाप कीजिए अपने डाउट्स आर्ट चार्सो बड़े इस प्रेस्यन में बोल रहा है यह हमारे पस फंक्षिन दे रखाए एक्स प्लस वन बाई-एक्स और मैक्सिमा और मिनिमूम वैल्व क्या होगा सबसे पहले हम कैलकुलेट करते हैं तो मैक्सिमम मीनिमम वैल्यूच फाइंड आट करने के लिए हमारा डि य डिवाइ चाहिए at maximum and minimum value तो मैं दिखता हूँ यहां पर at extremum बोलते है इसको extremum value क्या होना चाहिए हमारा dy dx जीरो होना चाहिए it means हमारे पास d dx y क्या है x plus 1 by x यह क्या होना चाहिए 0 होना चाहिए extremum means either maximum और minimum दोनों कैसे हो सकता है minimum फिर यहां से क्या करेंगे differentiation of यह क्या हो जाएगा differentiation of x plus differentiation of 1 by x this must be equal to 0 at extremum x का differentiation क्या होगा 1 plus 1 by x का differentiation मता minus 1 by x square this must be equal to 0 at extremum it means that क्या हमारा क्या हो जाएगा x square must be equal to 1 at extremum means x is equal to 1 plus minus 1 हो जाएगा तो x is equal to plus minus 1 वो वाली point आ गई यहां पे हमारा function x plus 1 by x क्या होगा extremum होगा तो अभी हम check करते हैं तो हमारे पास जो point आई है extremum की वो कुछ इस तरीके सा है यह x is equal to plus 1 और minus 1 तो यह हमारा extremum point आ गया तो function की value चेक करते हैं at x is equal to 1 पे function की value क्या है at x is equal to 1 पे function की value जो है वो है हमारे पास at x is equal to 1 पे function क्या हो जाएगा हमारे पास 1 plus 1 by 1 it means यह हो जाएगा 1 plus 1 which is equal to 2 इसी तरीके से function at x is equal to minus 1 भी चेक कर लेंगे तो at x is equal to minus 1 function क्या होगा minus 1 plus 1 by minus 1 it means यह value हो जाएगी minus 2 तो function की value extremum points पे आई है हमारे पास y is equal to 2 and y is equal to minus 2 तो it means की जो maximum value हो जाएगी function की वो हो जाएगी y is equal to 2 at x is equal to 1 and minimum values होगी वो हमारे पास minimum होगी जो हमारे पास y is equal to minus 2 होगी at x is equal to minus 1 पास